नमस्कार मित्रों, इस वीडियो में हम आपको कुछ महत्वपूर्ण सवाल बताने वाले हैं जो आपसे किसी भी परीक्षा में पूछे जा सकते हैं, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। आपका पहला सवाल है, किस जानवर का दूध पीने से दिमाग तेज होता है? आपके ऑप्शन है ए भैंस, बी ऊंट, सी गाय, डी भेड़। आपका सही जवाब है ऑप्शन सी गाय। आपका अगला सवाल है, राष्ट्रपति बनने के लिए कितनी आयु होनी चाहिए? आपके ऑप्शन है ए 25 वर्ष, बी 30 वर्ष, सी 35 वर्ष, डी 40 वर्ष। आपका सही जवाब है ऑप्शन सी 35 वर्ष। आपका अगला सवाल है, भारत के किस राज्य में तीन बच्चों से ज्यादा पैदा करने पर दस हजार का जुर्माना लगता है? आपके ऑप्शन है ए राजस्थान में, बी असम में, सी केरल में, डी बिहार में। आपका सही जवाब है ऑप्शन सी केरल में। आपका अगला सवाल है, कौन सा विटामिन घाव भरने में मदद करता है? आपके ऑप्शन है A vitamin K, B vitamin A, C vitamin B, D इनमें से कोई नहीं। आपका सही जवाब है ऑप्शन ए विटामिन के। आपका अगला सवाल है, ऐसा कौन सा जानवर है जो उल्टा नहीं चल सकता है? आपके ऑप्शन है ए हाथी, बी ऊंट, सी बंदर, डी कंगारू। आपका सही जवाब है ऑप्शन डी कंगारू। आपका अगला सवाल है, चांद पर सबसे पहले कौन सा जानवर गया था? आपके ऑप्शन है ए कुत्ता, बी बिल्ली, सी चूहा, डी बंदर। आपका सही जवाब है ऑप्शन ए कुत्ता। आपका अगला सवाल है, भारत का राष्ट्रीय गान पहली बार कब गाया गया था? आपके ऑप्शन है ए 1905 में, बी 1908 में, सी 1911 में, डी 1947 में।
आपका सही जवाब है ऑप्शन सी 1911 में। आपका अगला सवाल है, आगरा का लाल किला किसने बनवाया था? आपके ऑप्शन है ए अकबर ने, बी बाबर ने, सी जहांगीर ने, डी शाहजहां ने। आपका सही जवाब है ऑप्शन ए अकबर ने। आपका अगला सवाल है, सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? आपके ऑप्शन है ए मंगल, बी पृथ्वी, सी शनि, डी बृहस्पति। आपका सही जवाब है ऑप्शन डी बृहस्पति। आपका अगला सवाल है, किस देश के होटल में बचा हुआ खाना फेंकना गैर कानूनी माना जाता है? आपके ऑप्शन है A France, B Germany, C Uttar Korea, D Saudi Arab. रोजाना ऐसी ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिए। आपका सही जवाब है ऑप्शन ए फ्रांस। आपका अगला सवाल है, पढ़ने वाला पेपर किस पेड़ से बनाया जाता है? आपके ऑप्शन है ए जामुन, बी नीम, सी आम, डी बांस। आपका सही जवाब है ऑप्शन डी बांस। आपका अगला सवाल है, भारत कितने वर्षों तक अंग्रेजों का गुलाम था? आपके ऑप्शन है ए सौ वर्ष, बी दो सौ वर्ष, सी तीन सौ वर्ष, डी चार सौ वर्ष। आपका सही जवाब है ऑप्शन बी दो सौ वर्ष। आपका अगला सवाल है, भारत में रेलगाड़ी के पहिए कहाँ बनाए जाते हैं? आपके ऑप्शन है A Punjab, B Bengaluru, C Varanasi, D Kapurthala. आपका सही जवाब है ऑप्शन डी कपूरथला। आपका अगला सवाल है, लाल किला भारत के अलावा और किस देश में है? आपके ऑप्शन है ए चीन, बी भूटान, सी श्रीलंका, डी पाकिस्तान।
आपका सही जवाब है ऑप्शन डी पाकिस्तान। आपका अगला सवाल है, सर्वाधिक कपास का उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है? आपके ऑप्शन है A Gujarat, B Karnataka, C Manipur, D Maharashtra. आपका सही जवाब है ऑप्शन ए गुजरात। आपका अगला सवाल है, किस देश का राष्ट्रीय चिन्ह कंगारू है? आपके ऑप्शन है ए दक्षिण Africa, B Australia, C Thailand, D America. आपका सही जवाब है ऑप्शन बी ऑस्ट्रेलिया। आपका अगला सवाल है, मोर का जीवनकाल कितने वर्षों का होता है? आपके ऑप्शन है ए बारह वर्ष, बी पंद्रह वर्ष, सी बीस वर्ष, डी तीस वर्ष। आपका सही जवाब है ऑप्शन सी बीस वर्ष। आपका अगला सवाल है, किस देश में पांच सूर्य दिखाई देते हैं? आपके ऑप्शन है ए जापान, बी चीन, सी रूस, डी नेपाल। आपका सही जवाब है ऑप्शन बी चीन। आपका अगला सवाल है, मनुष्य ने सबसे पहले किस जानवर का दूध पीना प्रारंभ किया था? आपके ऑप्शन है ए गाय, बी ऊंट, सी बकरी, डी भैंस। आपका सही जवाब है ऑप्शन सी बकरी। अब ये सवाल आपके लिए है, आप सभी इसका जवाब कमेंट में जरूर बताएं। भारत के कौन से प्रधानमंत्री कभी विदेश नहीं गए हैं? आपके ऑप्शन है A Narendra Modi, B Chaudhary Charan Singh, C Rahul Gandhi, D Manmohan Singh. आपका सही जवाब क्या होगा प्लीज कमेंट में जरूर बताएं। प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। हाँ, सब्सक्राइब करना ना भूले।